आज मुझको 9 घंटे तक CBI हेड़कॉर्टर में गुलाया गया था और असला तो यही था कि एक्साइज पॉलिसी में सोकॉल जो घोटाला हुआ है सोकॉल उसके बारे में पुस्ताज होनी है सब्सक्राइज जसके बारे में बीजेपी बार बार कहती है दस जार क्रोड का गुटाला हुआ दिली में चाइज में जानता हूँ सारा केस फरजी है और आज मैंने CBI में 9 घंटे की कुछतस के दौरान 9 घंटे जो मैं पूरी साजिश्क की गेई आज ब्». आज मुझे समझ मैं कि इनोरें पूर्ण के दूम में सकतीं किसी कि और रहे हैं वो धिल्ली को केस वह थी सब्काम परहनी बाति पहले भी मुझे बाहर से समझ में आ रही थी लेकिन आज अंदर जाके CBI के हेड़कोर्टर में नौ घंटे तक मिरको और समझ माई कि किस तरह से भारती जिनता पार्टी CBI जैसे एजनसीज को अनकॉंस्टिटूशनल तरीके से एसम विधानिक तरीके से गलत तरीके से दवाब बनाने के लिए ब्रूस कर रही है एक साइस पे बात हुई लेकिन मुझे आश्चरिय हुआ कि वहां भी साइड में मुझे दवाब बनाया गया कि आप छोड़ दो अब स्धाबं हुआ कि आप में क्योँ कि शान अच्विए क्यूं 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 आपके नला आपके शए 사स्फ का अब यसे अच्ज़र रहेंगे नहीं तो है मैं अच्व्दू खत्म हो जायेंगे तो मुझे कहा गया कि नहीं नहीं देखो यह केस तो ऐसी चलते रहेंगे दूसरा पाइदा आपको लोग मुक्यमंत्री भी बनाएंगे तो मैंने कहा यह मुझे मंत्री बनने के लिए थोड़ी एक दिल्ली की मेड की बच्ची जब डॉक्टर बनती है तो मुझे खुशी मिलती है मेरा जीवन शिक्षा को समर्पित है मैं इस तरह के Operation Lotus के जिसी दवाब में नहीं आने वाला इनको जो करना करें पूरा केश फरजी है कहीं दूर से दूर तक कोई सचाई नहीं है उसमें कोई एक करोड का एक रुपे का कहीं कोई घोटाला नहीं हुआ ये बीजेपी वाले कहते रहें और दवाब बनाते रहें दस अजार करोड का घोटाला हुआ है कोई घोटाला नहीं हुआ आज मुझे वहासे समझ माग है सर की समय दिया